दर्शकों को दें। आज शाम करीब सात बजे मुख्यमंत्री nitish kumar इस्तीफा देंगे। नीतीश आज ही इस्तीफा दे सकते हैं और पूरी खबर की अधिक जानकारी के साथ संवाददाता शैलेंद्र हमारे साथ जुड़ चुके हैं। शैलेंद्र, क्या जानकारी है मुख्यमंत्री nitish kumar की इस्तीफे को लेकर? शैलेंद्र, तो शैलेंद्र से जुड़ने की कोशिश करेंगे, लेकिन उससे पहले इस वक्त की बड़ी खबर आपकी टीवी स्क्रीन पर। बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar आज शाम सात बजे इस्तीफा दे सकते हैं। नीतीश की NDA में वापसी का फॉर्मूला लगभग तय हो गया है। नीतीश आज ही इस्तीफा दे सकते हैं, ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आपकी टीवी स्क्रीन पर। पटना में कल नई सरकार का शपथ ग्रहण होगा। नीतीश की NDA में वापसी का फॉर्मूला बिल्कुल तैयार किया जा चुका है और इसी बीच ये बड़ी खबर सामने आ रही है, मुख्यमंत्री nitish kumar आज शाम सात बजे इस्तीफा दे सकते हैं। तो शाम सात बजे जब घड़ी इशारा करेगी उस वक्त बिहार की राजनीतिक दशा और दिशा दोनों ही बदल जाएगी। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, News18 पर पल आपको बदलती सियासत की तस्वीर भी दिखा रहा है और बड़ी खबर हम आपको सबसे पहले दिखा रहे हैं। ये बड़ी खबर इस वक्त की हम आपको बता रहे हैं, नीतीश की NDA में वापसी का फॉर्मूला बिल्कुल तैयार हो गया है। आज शाम करीब सात बजे का वक्त होगा जब मुख्यमंत्री nitish kumar अपने पद से इस्तीफा देंगे। एक बार फिर से अपने संवाददाता शैलेंद्र से जुड़ने की कोशिश करते हैं। शैलेंद्र, ये बताइए कि पूरी जानकारी क्या है मुख्यमंत्री nitish kumar के इस्तीफा को लेकर?
देखिए, अभी आ, इस बात की चर्चा की जा रही है कि अगली रणनीति nitish kumar की क्या होगी। हालाँकि कल nitish kumar ने बैठक बुलाई है सुबह में विधायकों की, लेकिन उसके पहले तमाम विधायकों से जो बातचीत है वो हो चुकी है मुख्यमंत्री की और पार्टी के अन्य नेताओं की। संभवतः सभी विधायकों से जो समर्थन पत्र होता है उस पर दस्तखत भी करा लिए गए हैं और अब अगला कदम nitish kumar का क्या होगा ये देखना होगा। लेकिन उसके पहले हम दर्शकों को जानकारी दे दें कि बिहार बीजेपी की कोर कमेटी की बैठक चल रही थी, वो फिलहाल समाप्त हो गई है। जो बिहार प्रभारी हैं उनके नेतृत्व में यह बैठक चल रही थी और तमाम जो कोर कमेटी के सदस्य हैं वो यहाँ पर मौजूद थे। और इस वक्त पटना के होटल चाणक्य की तस्वीर है, गहमा गहमी है। भाजपा के नेता भी कुछ यहाँ पर पहुंचे हैं, लेकिन जो बड़े चेहरे हैं भाजपा के वो इस वक्त आ, होटल के अंदर मौजूद हैं और जो बैठक है वो समाप्त हो गई है। कुछ नेता बाहर जरूर निकले हैं, लेकिन उन्होंने कुछ भी बोलने से साफ इनकार कर दिया है। नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा निकले हैं और उनके साथ साथ सुशील कुमार मोदी भी निकल गए हैं और भी कई चेहरे निकले हैं, लेकिन अभी तमाम लोग इस वक्त अंदर में ही मौजूद हैं।
जी
विनोद तावड़े से अंतिम जो बातचीत है वो की जा रही है, चूंकि बिहार प्रभारी हैं विनोद तावड़े, तो ऐसे परिस्थिति में जो निर्णय होना है कोर कमेटी।
शैलेंद्र, आपने ही जानकारी दी थी कि बीजेपी के विधायक दल की भी बैठक आज ही होनी है, तो वो बैठक कहाँ होगी, कितने बजे होगी, क्या इस बाबत कोई जानकारी आपके पास?
देखिए, विधायक दल की बैठक करीब चार बजे निर्धारित है और इसके बाद जो यहाँ पर इस वक्त जो कोर कमेटी के सदस्य हैं वो यहाँ से सीधे भाजपा ऑफिस ही जाएंगे, जहाँ विधायक दल की बैठक होगी। सांसदों को भी बुलाया गया है इस बैठक में। साथ ही साथ जो पदाधिकारी हैं प्रदेश के, जो महत्वपूर्ण चेहरे हैं, वो भी मौजूद इस बैठक में रहेंगे। तो एक बड़ी बैठक है और इस बैठक में कहीं ना कहीं देखिए ये बताने की कोशिश होगी कि nitish kumar को लेकर के, चूंकि ये कयास पहले से लगाया जा रहा था कि अब बीजेपी ने दरवाजा बंद कर दिया है, खुले मन से तमाम जो भाजपा के बड़े नेता हैं वो ये कहते कहते रहे थे कि अब जो दरवाजा है वो बंद है और अब खुलने वाला नहीं है, लेकिन दरवाजा खुल गया है। जो भाजपा के जो राष्ट्रीय नेतृत्व हैं उनके कहने पर दरवाजा खुला है। तो ऐसे परिस्थिति में जो संगठन के जो कार्यकर्ता।
चलिए शैलेंद्र, और भी जानकारी आपसे लेंगे बिहार की। और चलिए अब आपको सीधे हम राबड़ी आवास लिए चलते हैं, वहां पर क्या कुछ तस्वीरें हैं, वहां पर क्या हलचल हो रही है। संवाददाता रवि हमारे साथ जुड़े हुए हैं। रवि, क्या तस्वीर है इस वक्त वहां पर? तो देखिए ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं tejashwi yadav के आवास पर विधायक दल की, और हमारे संवाददाता रवि एक बार फिर हमारे साथ जुड़े हुए हैं। रवि, इस वक्त क्या कुछ हलचल आप देख पा रहे हैं? बहुत ही महत्वपूर्ण बैठक चल रही है।
जी बिल्कुल, और tejashwi yadav के जो बैठक है वो आवास पर अभी भी चल रही है। और आपको बता दें कि इस बैठक में तमाम विधायकों से राय लेने के बाद tejashwi yadav ने जो, जो इंतजार था इस बात का कि tejashwi yadav कौन सा कदम उठाते हैं और क्या अपने विधायकों को बोलते हैं, वो बातें जो है निकल करके सामने आ रही है। और News18 जो है वो सबसे पहले खबर, हर खबर जो दिखाती है उसमें tejashwi yadav ने ये खबर बड़ी है कि tejashwi yadav ने ये पूरी तरह से कहा है अपने विधायकों के कि तस्वीर जो भी हो, हम लोग जो हैं वो जनता के मालिक हैं, जनता के लिए काम करते हैं और जनता के बीच में जाएंगे। ये फैसला उन्होंने लिया है। ये मतलब साफ है कि उनका कहना है कि जो बातें हो रही थी सरकार बनाने की, जोड़ तोड़ की बात हो रही थी, उससे इनकार किया है tejashwi yadav ने। उनका कहना है कि जनता के बीच अगर हम लोग जाते हैं तो जनता के बीच में ये बताएंगे कि लाखों नौकरियां जो हैं वो हमने दिलवाई है, रोजगार का जो सृजन है वो हम लोगों ने करवाया है और जनता जो है हमारी ताकत है, तो इसलिए जनता के मालिक है, हम जनता के बीच ही जाएंगे। तो एक तरह से tejashwi yadav ने ये साफ किया है कि यहाँ पे nitish kumar को जो करना है उसे उसका इंतजार किया जाए, उन्हें जो फैसला लेना है उन्हें फैसला लिया जाए और इस बात का इंतजार किया जाए कि तेजस्वी जो nitish kumar हैं जो अब सरकार बनाते हैं वो सरकार से वापस लेते हैं, NDA के साथ जाते हैं, तो वो जनता के सामने लोगों के बीच में कौन सा जो रीजन है वो देते हैं। सबका इंतजार इसी बात का है। और तेजस्वी ने भी साफ कहा है कि उनको पहले कहने दिया जाए कि वो कौन से कारण हैं जो लोगों के सामने बताते हैं और जनता के बीच जाकर के हम ये बताएंगे कि हम लोगों ने अंतिम समय तक निभाने की कोशिश की है और इस निभाने में हमने साथ नहीं छोड़ा है। तो ये तमाम जो विधायक हैं उनको एक बड़ा संदेश जो है तेजस्वी ने दिया है। हालांकि ये बैठक अभी भी चल रही है। लालू प्रसाद यादव की जो है बातें अभी तक नहीं आई है, लालू प्रसाद ने संबोधित नहीं किया है। इंतजार है कि लालू प्रसाद यादव तमाम विधायकों को क्या कहते हैं, इसका इंतजार है। और बैठक जो है बिल्कुल अपने अंतिम चरण में है, कुछ ही देर में ये बैठक खत्म हो सकती है। जी
वाकई रवि, ये देखने वाली बात होगी कि आरजेडी का अब अगला स्टैंड क्या होता है। अभी अभी खबर ये भी मिली है कि मुख्यमंत्री nitish kumar आज शाम ही सात बजे का वक्त है जब वो इस्तीफा देंगे, और इसी बीच क्या आरजेडी की तरफ से भी कुछ ऐलान किया जा सकता है? हालांकि आपने अभी भी बताया कि tejashwi yadav ने यही कहा है कि nitish kumar अपना स्टैंड जब तक क्लियर नहीं करते आरजेडी अपनी बातों को नहीं रखेगी सामने।
जी बिल्कुल, देखिए तेजस्वी की जो स्ट्रेटजी है पूरी आरजेडी की वो यही है कि फिलहाल जब तक nitish kumar जो है वो फैसला नहीं लेते हैं तब तक जो है आरजेडी कोई फैसला नहीं लेती है। अभी तक जो सूत्रों के अनुसार जो जानकारी मिल रही है और जो tejashwi yadav ने जो बोला है उसके मायने पूरी तरह से यही निकाले जा रहे हैं कि tejashwi yadav ये चाहते हैं पूरे आरजेडी के विधायकों को कि एकजुट रहे और मजबूती से सामना किया जाए, और जिस तरह से nitish kumar अगर फैसले लेते हैं उसके बाद जो है सारे पत्ते जो है वो tejashwi yadav खोलेंगे। जी
रवि, ये बताइए कि ये बैठक और कितनी देर चलने की संभावना है, क्योंकि काफी लंबे वक्त से बैठक चल रही है, जाहिर सी बात है ये बहुत ही महत्वपूर्ण बैठक है, और अब तक lalu yadav की कोई बात सामने आई है खुलकर?
<clears throat> देखिए पूरे के पूरे जो है राजद के जो उन्यासी विधायक हैं सारे के सारे यहाँ पे पहुंचे हुए हैं और बारी बारी से सारे विधायकों से पूछा गया कि वहाँ पे आप क्या चाहते हैं, तमाम जो बिहार की जो गतिविधियां बदली हैं, जो सरकार अगर बदलती है तो आप क्या चाहते हैं। सारे विधायकों ने राय ली, सारे विधायकों ने बताया कि आप जो भी फैसला लेंगे हम उनके साथ एकजुट हैं, इंटैक्ट हैं। तो यहाँ पे tejashwi yadav ने अपनी बात रख दी है। लालू प्रसाद यादव जो है उनका इंतजार है कि वो अपनी बातें रखेंगे। माना जा रहा है कि ये बैठक थोड़ी देर और चलेगी, लालू प्रसाद यादव अपनी बात रखेंगे, उसके बाद जब बैठक खत्म होती है, तमाम विधायक बाहर निकलते हैं तो देखना होगा कि वो अपनी बातें किस रूप में रखते हैं।
वाकई रवि, बहुत आपकी तरफ हम और भी प्रश्न आपसे लेंगे और बहुत सारी जानकारियां भी आपसे लेंगे। और इस वक्त की सबसे बड़ी खबर एक बार फिर अपने दर्शकों को बताएं, मुख्यमंत्री nitish kumar आज ही शाम सात बजे इस्तीफा दे सकते हैं। पटना में कल नई सरकार का शपथ ग्रहण होगा। नीतीश की एनडीए में वापसी का फॉर्मूला बिल्कुल तैयार है और आज शाम करीब सात बजे जब घड़ी इशारा करेगी तो बिहार की सियासत की दशा और दिशा दोनों ही परिवर्तित होगी, दोनों में ही बदलाव आएगा। तो नीतीश के एनडीए में वापसी का फॉर्मूला बिल्कुल तैयार है और अगर मुख्यमंत्री nitish kumar फिर से मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ लेते हैं तो ये नौवीं बार उनका शपथ ग्रहण होगा।